नमस्कार साथियों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम गांव और गरीब बच्चों के लिए English spoken क्लासेस प्रारंभ करने जा रहे हैं। ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा, ऐसा मैं मानता हूँ। English spoken classes for villages and poor students. देखिए, हमने एक वीडियो में वादा किया था कि जब तक हम इंग्लिश में इम्प्रूव नहीं करेंगे या इंग्लिश हमें जानकारी नहीं होगा, तब तक हमें न तो सफलता हाथ लगेगी और न ही हम कोई सपने जो सोचे हैं वो पूरा होंगे। यदि आप अपने सपने को पूरा करना चाहते हैं तो हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी का ज्ञान भी होना ज़रूरी है, ये नितांत आवश्यक है। इसलिए आप इसे सीरियस मामला समझकर आप सीखने की कोशिश करें। दोस्तों, कोई काम ऐसा नहीं है कि हम प्रयास करें और उसमें सफलता न मिले। यदि आपको लगता है कि English spoken क्लासेस हमारे लिए एक बहुत बड़े समस्या है और हम नहीं सीख पाएंगे, यानी कि हम नहीं बोल पाएंगे, ये कहना मूर्खतापूर्ण कार्य है। इसीलिए आप ज़्यादा सोचे नहीं, बल्कि जो हम उपाय बता रहे हैं उस उपाय को यदि आप करते हैं तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप इस कार्य को सरलतापूर्वक आप सफलता हासिल कर सकते हैं, इस कार्य को कर सकते हैं। हम कुछ बातें आपको बता रहे हैं। देखिए, ये जो हमारी जो English spoken क्लासेस है, कौन इसमें भाग ले सकता है? Who can join in this classes? सबसे पहला पॉइंट, जिन्हें इंग्लिश लिखना, पढ़ना या बोलना नहीं आता है, जिन्हें इंग्लिश केवल बोलना नहीं आता है बल्कि पढ़ना और लिखना दोनों आता है, मतलब वो समझ जाता है लेकिन बोल नहीं पाता है, जो इंग्लिश इम्प्रूव करना चाहते हैं। तीसरा, किसी भी उम्र के बॉयज़ एंड गर्ल्स जिसमें से boys student and girls student, किसान, व्यापारी, हाउसवाइफ इत्यादि इस क्लास में सम्मिलित हो सकते हैं। हम यहाँ पर कुछ बातें बता रहे हैं जो आपको समझना है। जैसे कि हमने कुछ चीज़ों को, वर्ड को जो है हम इंग्लिश को हिंदी में लिख देंगे। यहाँ पर जैसे इत्यादि शब्द होता है जिसको एट सेंटर कहते हैं, एक्सेट्रा कहते हैं आप लोग, एट सेंटर होता है। इस क्लास में सम्मिलित हो सकता है। इस क्लास में वही व्यक्ति ज्वाइन करें जो हकीकत में english spoken करना चाहते हैं, जिनमें जुनून हो सीखने की, वही व्यक्ति इस स्पोकन क्लास में, english spoken क्लास में ज्वाइन करें। कितने दिनों का ये कोर्स है, यानी कि हम कितने दिन में english spoken आ जाएगा, मतलब हम इंग्लिश में बोलना सीख जाएंगे, और वो भी धारा प्रवाह जिसको Fluent कहते हैं, Fluent, Fluent English कब बोल सकते हैं। What is the duration of this course. यहाँ पर हम तो सीखने के लिए कई तरीका अपनाएंगे। हम वर्ड पावर भी बढ़ाएंगे, हम बोलेंगे बार-बार, हम आपको एटमॉस्फेयर देंगे बोलने के लिए। ये सब उपाय आपके लिए हम लेकर आएंगे जिसके माध्यम से आप सीख सकते हैं घर बैठे। आपको किसी कोचिंग सेंटर में ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हम हिंदी Fluent बोलते हैं वैसे ही इंग्लिश बोलने लगेंगे। उसमें से मैं भी हूँ, मैं भी सीखूंगा, सिखाऊंगा भी और मैं अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाऊंगा भी। यहाँ पर एक बात आपको सोचना है कि जब तक हम नहीं सीख लेते तब तक कोर्स चलेगा, ये कोर्स कभी ख़त्म नहीं होगा। यहाँ पर एक बात आपको और याद रखना है कि नेक्स्ट वीडियो में आने के पहले जो इसके पहले वाला वीडियो ज़रूर पढ़ें, ज़रूर देख लें, ताकि नेक्स्ट वीडियो को समझ आ जाए। यहाँ पर जब तक हम फर्राटेदार इंग्लिश नहीं बोल लेते तब तक हम ये कोर्स को चलाते रहेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने एक तरीका बताया हुआ है, जैसे मैं कोई चीज़ को बोल रहा हूँ, जैसे यहाँ पर जब तक शब्द का प्रयोग किया है, यहाँ पर सीख लेते वाला शब्द का प्रयोग किया है, तब तक का किया है, कोर्स किया है, ये जो शब्द हैं यहाँ पर फर्राटेदार शब्द है। तो इस तरह के हमने आपको बताएंगे, जैसे जब तक, यहाँ पर इसको जब तक को अनटिल क्यों कहते हैं? अनटिल, अनटिल, देखो अनटिल, यहाँ पर में अन है और टिल है, ना आधा ना है टिल है, अनटिल। इसको बोलेंगे कैसे? इसका जो है फोनोटिक क्या होगा? फोनोटिक, फोनोटिक मतलब वॉइस, मतलब उसकी आवाज़, उसके उच्चारण। यहाँ पर जो है फोनेटिक जो है, इसके फोनेटिक को आपको समझना है। अनटिल, अनटिल क्यों बोलते हैं? यहाँ पर एक तो जब तक की बात कर रहा है, जब तक, इसका मतलब है कि यहाँ पर समय का भाव हो रहा है, समय का, समय का, समय का प्रयोग हो रहा है। जब तक, जब तक मतलब ये मान लीजिए पॉइंट है और ये एक दूसरा पॉइंट है, ये समझ लीजिए दूसरा पॉइंट है, ये एक छोर है और ये दूसरा छोर है, यहाँ पर दो छोर हैं। मान लीजिए यहाँ से यहाँ की बात कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ की बात कर रहे हैं आप जो है, तब तक जब तक, ये जब है और तक है, यहाँ पर आप खड़े होते हो उस समय की बात कर रहा है, और फिर दूसरी बार जो है आप यहाँ खड़े होते हो, ठीक है। अनटिल, टिल का मतलब समाप्ति तक, ये समाप्ति चिन्ह है आपका जो है। अन का मतलब होता है अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, इसका मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने में, या यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने में, यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने में, जो यहाँ से, यहाँ से जो समाप्ति है ये स्टार्टिंग पॉइंट हो जाएगा, ये समाप्ति पॉइंट हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं अन और ये टिल, अनटिल, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसका मतलब जब तक, जब तक मतलब अन और टिल, टिल मतलब समाप्ति की ओर, अन, अन का मतलब जहाँ स्टार्ट नहीं हुआ है और टिल, तो इसको अनटिल कहते हैं। जैसे यहाँ पर सो लॉन्ग एस भी कहते हैं इसको, जब तक को सो लॉन्ग एस मतलब लॉन्ग मीन्स ये वाला पॉइंट जो है, ये लॉन्ग है, ये लॉन्ग है और ये सो है और एज है, एज, एज मतलब जहां तक आपको पहुंचना है, लक्ष्य है, इसलिए इसको जो है so long as, so long as, इसको बार बार प्रयोग करना है। ये सो लॉन्ग एज, एज यहाँ पर देखिए हमने प्रयोग कर दिया सो लॉन्ग एज या अनटिल, यहां से यहां, यहां से यहां छलांग मारिए, यहां से यहां तक छलांग मारिए, तब तक छलांग मारते रहेंगे जब तक यहां से यहां पार नहीं हो जाते, इसलिए इसको जो है अनटिल कहा जाता है। और इसका so long as, long means दूरी, ये दूरी है, और यहां पर सो और एज, इसलिए इसको जो है सो लॉन्ग एज कहते हैं इसको। फिर तब तक, तब तक यहां पर जो है पहुंचने के लिए तब तक, इसका मतलब मीन वाइल, यहां से जैसे मीन वाइल मतलब यहां से यहां तक जाने में, तब तक मतलब यहां से यहां तक जाने में, यहां से मान लीजिए यहां पर जाना है तो मान लीजिए बस का प्रयोग करेंगे, बस का प्रयोग करेंगे, या पैदल का, वॉकिंग का, वॉकिंग करेंगे, वॉकिंग करेंगे यहाँ पर। तो इसलिए इसको जो है हम लोग जो है क्या करते हैं, तब तक, तब तक मतलब होता है मीन वाइल। यहाँ पर देखिए इसको पकड़िए, मीन वाइल या ए येट, येट, तब तक, तब तक, येट का प्रयोग जो है येट एंड मीन वाइल का प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार से इस शब्द में फर्राटेदार हुआ है, फर्राटेदार को जो है हम Fluent कहते हैं, Fluent, Fluent, Fluent. यहाँ पर देखिए, यहाँ पर उच्चारण इसको करना है, fluent, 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 fluent. आप दस बीस बार Fluent, Fluent, Fluent नहीं, एंट नहीं, अंट, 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 Fluent, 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 इस तरह का आपको जो है उच्चारण करना है, fluent, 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 इस तरह से अपने को उच्चारण करना है, fluent, fluent, meanwhile, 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 आपको इस तरह से as long as, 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 कम से कम पांच पांच बार अपने को जो है इसका प्रयोग करना है। स्पीक, यहां पर देखिए स्पीक का प्रयोग हुआ है, यहां पर क्या प्रयोग हुआ है, स्पीक, यहां पर बोलना, चालू रहना, रन, रन या पहुंच जाना। ये रन का कई अर्थ, दौड़ना केवल नहीं होता, पहुंच जाना। दौड़ने का मुख्य उद्देश्य क्या है, पहुंचना, इसलिए रन कहते हैं। रन मतलब दौड़ना। यहां पर चालू रहना या पहुंच जाना का प्रयोग जो है हम रन के रूप में प्रयोग करेंगे। इसके बाद में देखते हैं, है तो बहुत सारे, हम क्यों इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं। मैंने एक उदाहरण बताया हूं, उसी प्रकार से मैं आपको याद कराऊंगा। Fluent, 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 इस तरह से आपको बोलना है, fluent, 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 fluent. तो आपके पास जो ये कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ रहा है, अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाना कैसे है, तो इसलिए हम कर रहे हैं हम क्यों इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं। Why can't we speak English, why can't we speak English. यहां पर हमने पढ़े थे why, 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 why. यहां पर देखिए इसको जो है आपको बार बार प्रयोग करना है। यही हमारा कॉन्फिडेंस लेवल कमी होने के कारण जो है गलती कर रहे हैं। Can not, can not we speak English, we speak English. तो यहां पर आपको बता रहे हैं कुछ चीजें, इंग्लिश बोलने के लिए हमारे पास कॉन्फिडेंस चाहिए, कॉन्फिडेंस, कॉन्फी, कॉन्फिडेंस, आपको बार बार बोल रहा हूं, कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस चाहिए, वो भी हाई लेवल कॉन्फिडेंस चाहिए। इंग्लिश बोलने के लिए हमारे पास कॉन्फिडेंस चाहिए, वो भी हाई लेवल कॉन्फिडेंस चाहिए। जैसे हिंदी बोलने के लिए हमारे पास वो हाई लेवल कॉन्फिडेंस है।
जैसे कि उदाहरण के रूप में बता रहे हैं, स्कूल जाने के पहले हम बहुत बातें हिंदी में बोलना सीख चुके थे। जब हम स्कूल गए थे उसके पहले हम हिंदी फर्राटेदार बोल रहे थे। छोटा बच्चा ऑब्जर्वेशन करके सीखता है, मतलब कोई ग्रामर उनको जानने की जरूरत नहीं है, केवल बच्चा जो है ऑब्जर्वेशन करता है। हम भी ऑब्जर्वेशन करके इंग्लिश सीखेंगे, चाहे कुछ भी करना पड़े। हम भी ऑब्जर्वेशन करके इंग्लिश सीखेंगे, चाहे हमें कुछ भी करना पड़े। इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। कोई कहता है कि वर्ड पावर बढ़ाओ, खूब इंग्लिश पेपर पढ़ो, मूवी देखो, अपने आप बोल लोगे। क्या ये सही तरीका है इंग्लिश सीखने का? मुझे नहीं लगता। ये सब, ये, ये क्या आपको हाई लेवल कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा या नहीं बढ़ाएगा? प्रॉब्लम है कहाँ? हमारा प्रॉब्लम है हम इंग्लिश को हिंदी में समझते हैं, हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट करते हैं, फिर इंग्लिश बोलते हैं, तो थोड़ी सी गैप हो जाती है जिससे कॉन्फिडेंस लेवल गिर जाता है। यहाँ पर इंग्लिश ग्रामर सीखो, नाउन प्रोनाउन जानो, टेंस जान लो, ये जान लो, वो जान लो, तब इंग्लिश बोलने में आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। लेकिन कॉन्फिडेंस आएगा या नहीं आएगा? ये, ये सब जान लिया, उसके बावजूद भी इंग्लिश बोलने में कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ता है, नहीं बढ़ा हमारा। तो इसका मतलब क्या चाहिए हमें? इंग्लिश बोलने के लिए हमें दो काम करना पड़ेगा। जैसे कि मे आई कम इन सर बोलते हैं नहीं, ये word may I come in sir कहने में प्रॉब्लम नहीं होता। उसी तरह हम भी कुछ वाक्य रचना इंग्लिश का प्रयोग करेंगे और कॉन्फिडेंस के साथ बोलेंगे तो हम भी फराटेदार इंग्लिश बोल लेंगे। यहां पर कैसे प्रारंभ करें, एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, हम ए बी सी डी से ही प्रारंभ करेंगे, यानी कि अल्फाबेट्स और फोनोटिक, फोनेटिक्स से शुरुआत करना ठीक रहेगा। अल्फाबेट्स एंड फोनेटिक्स से शुरुआत करेंगे। इससे क्या होगा, वो भी ऐसा सीखेंगे जैसे कि कॉन्फिडेंस लेवल बढ़े। कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाते हुए हम पढ़ेंगे, केवल पढ़ेंगे नहीं, इन्हें याद भी करेंगे ताकि दिमाग में रहेगा और अपने आप उच्चारण होगा। देखना फिर क्या होता है, इंग्लिश का फर्राटेदार उच्चारण हम भी करने लगेंगे। आप मेरे बातों से सहमत हैं तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। यदि लाइक नहीं करेंगे तो समझ, हम समझेंगे कि आपको हमारा सलाह पसंद नहीं आया और फिर इंग्लिश क्लासेस हम नहीं चलाएंगे। साथियों, ये हमारी एक प्रयास थी, केवल आपसे सुझाव लेने के लिए हमने एक वीडियो को डाला हुआ है। और यदि इससे आपको कोई बेनिफिट होने की संभावना है तो ही आप कमेंट्स बॉक्स में लिखिए और इसको फॉरवर्ड कीजिए, एक माहौल तैयार कीजिए, एक फॉरवर्ड करके माहौल तैयार कीजिए ताकि जो है ढेर सारे बच्चे हम साथ मिलकर जो है इंग्लिश बोलें। और इस दुनिया में हमसे बड़ा आदमी और कोई नहीं हो सकता। मैं ये समझता हूँ कि मुझसे ज़्यादा फराटेदार इंग्लिश और कोई दूसरा व्यक्ति नहीं बोल सकता। इस के साथ ही आज का वीडियो इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो हम ए बी सी डी से सीखेंगे। Thank you.